Hello guys welcome to civil construct आज हम लोग बात करने वाले हैं माइवन शुत्रिंग की quantity से related में detail में आप लोगों को with the help of AutoCAD drawing किस टाइप से आप लोग शुत्रिंग की quantity calculate करेंगे क्या procedures होता है किस टाइप से हम लोग easy way में calculate कर सकते हैं आप लोग slab की quantity beam की quantity, staircase की quantity यह complete detail में discuss करेंगे बट यहां पर मैं आप लोगों को only related to my1shuttering बताने वाला हूँ जो लोगों का next course है estimation and quantity surveying जिसमें detail में हम लोग study करेंगे किस type से आप लोग measurement sheet create करते हैं किस type से आप लोग summary sheet create करेंगे किस type से आप लोगों को drawing में polyline से आप लोगों को quantity calculate करना है like यहां पर आप लोग देख सकते हैं column and share wall, non-structural wall, beam, slab and staircase पाच जो component part है यह हम लोग calculate करेंगे one by one quantity and यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह square meter में quantity actually यहां पर आप लोगों को square meter लेना है यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह square meter में quantity लेना है एंट किये जो my one की quantities calculate किया हुआ है यह हम लोग समझेंगे डीटेल में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ तो first हम लोग start करते है column and share wall की quantity यहाँ पे आप लोग देखेंगे c1, c20, c21 यहाँ पे आप लोग देखेंगे columns मैं already drawing आप लोगों को detail में autocad drawing, normal कैसे drawing read करते हैं, RCC drawing कैसे read करते हैं यह आप लोगों को मैं assume करता हूँ कि आप लोगों को अच्छे से clear है किस types हम लोग quantities calculate करते हैं यहाँ पे आपको समझना है किस types हम लोग calculate करेंगे column c1 की shuttering तो यहाँ पे first one by one आप लोगों को calculate करना है, आप लोगों को first 365, 2.9, 350, 2.9 क्या करना हैं, यहाँ पे आप लोगों की beam है, तो यह beam connect है column में, तो यहाँ पे आप लोगों को quantity calculate नहीं करना है बट यह जो portion है, यहाँ पे आप लोग अगर dimension calculate करेंगे, यह जो portion है, यह portion की आप लोगों को quantity calculate करना है 365, 365, 2.9 floor to floor height है, and again आप लोगों को calculate करना है dimension, यह जो portion है, यह portion की 350 and 365, यहाँ पे आप लोगों को calculate करना है, यह आप लोगों को calculate करना है देन आप लोग देखेंगे 255, 65, 65, 125, यह calculate कैसे करना है, यहाँ पे आप लोग देखेंगे 65, यह जो portion है आप लोगों का, यहाँ पे यह जो portion है, यह portion में भी shuttering होगी, यह एक आप लोगों को 65 mm, यहाँ पे देखेंगे यह non-structural wall है, बट यह जो offset है 65 mm का है, same offset यहाँ पे आप लोगों को 65 mm का मिलेगा, यहाँ पे आप लोग देखेंगे यह भी 65 mm का offset है, यह जो portion है, यह portion 125 mm का offset है, यहाँ पे आप लोग देखेंगे यह जो है, यह 125 mm का offset है, यहाँ पे, तो यह आपको calculate करना है, 125 mm, 65, 65 and 125, तो यहां पर देखेंगे 65, 65, 125, 2.3 height है, यहां पर आप लोग चो beam की depth है वो minus कर देंगे, तो यह यहां पर 255, अगर मैं आप लोगों को बताऊं, यह जो portion है, यहां पर यह जो ए non-structural wall है, यहां पर यह जो ए non-structural wall है, और यह beam यहां पर connect होती है column में, तो अग मैं आप लोगों को बताऊं, किस type से यह connect हो रही है, तो इस type से आप लोगों का column है, यहां पर आप लोगों का column है, यहां पर second जो है, इस type से आप लोगों का, यहां पर देखेंगे, इस type से यह column है, यह जो offset है, यह आपको समझना है, practically आप लोगों को समझना है, किस type से calculate कर करना है यहाँ पे देखेंगे यह जो portion है balance यह portion की आप dimension देखेंगे 850 यह वाली जो dimension है आप लोग देखेंगे यह जो dimension है यह dimension आपको 135 एंड यह जो portion है balance portion है यह balance portion की quantity आपको क्या करेंगे 485 जब आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे 850 135, 485, total जो quantity है, यहाँ पर 180 mm slab की थिकने से माइनस कर देना है, यहाँ पर 180 mm slab की थिकने से मिन्स, आप लोगों का 2.9 minus 180 mm, तो इस टाइप से आप लोगों को total quantity calculate करना है, like column, जितने भी columns होगे, share walls होगे, इस टाइप से calculate करके आपको total quantities calculate करना है, यहाँ पर 890 square meter है, आपकी total share wall and column की quantity है, यह हम लोग complete estimation and quantity है, calculate करेंगे complete course में, मैं one by one step में आप लोगों को बताने वाला हम, यह just overview है, non-structural wall की आप लोग कैसे calculate करेंगे, quantity, यह समझ लो, 4570, यहाँ पर आप लोग देखेंगे, already मैंने आप लोगों को बता है, non-structural wall, यह जो portion है, यह non-structural wall है, यहाँ अगर यह बात करेंगे, मैं अगर यह dimensions को remove कर दूँ, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे, यह जो portion है, यह portion non-structural wall है, यह non-structural wall की अगर आप dimensions check करेंगे, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे, यह 1600 plus dimension, 1600 plus 730 plus आपको क्या करना है, यह width 90 mm, प्लस आपको dimension क्या करना है, यह 640 plus dimension आपको calculate करना है, यह non-structural wall, आपको 1510, तो आपको यह जब calculate करेंगे, 1600, 730, 90 mm, 640, 1500, 10, यह total जो wall की periphery है, यह periphery में आपकी पूरी dimensions है, तो dimension 4570 होगा, 1600, 730, 9640, 1510, आप जब यहाँ पर equal कर देंगे, तो आपकी कितनी होगी, 4570, height कितनी होगी, 2.9 total height and floor to floor, जो height है, वो minus कर देना है, आप लोगों को slab depth से, 180 mm slab की depth है, आप यह quantity कैसे calculate करते हैं, अलरी मैंने बता है, formula आप लोगों को use करना है, तो यह quantity आप लोगों की find out हो जाएगी, non-structural wall की, आपको जितनी भी non-structural wall है, 125 mm, 150 mm, 160 mm, any band other, जिसकी calculate करना है, total quantity 970, 1.4 square meter होगी, like आप लोगों को beam की quantity भी same calculate करना है, यहाँ पे आप लोगों को मैं beam की बारे में बता दो, beam की quantity कैसे calculate करेंगे, outer, inner, यहाँ पे देखेंगे, 2500, 600, 1800, 165, 2650, 420, तो यहाँ पे अगर मैं यह beam की बात करूँ, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे, dimension लेना है, सबसे पहले, यह अगर beam 1 की बात करेंगे, तो यहाँ पे आप लोग calculate जब करेंगे, तो 2.5, यह जो portion है, 2.5 length, और आपको outer, 600 mm, यहाँ पे आप लोग देखेंगे, 600 mm लेना है, बट यहाँ पे देखेंगे, आप लोग यह चज्जा है, तो चज्जे की dimension आप लोगों को ले लेना है, 1800 minus कर देना है, चज्जे का depth, 1800 minus 165 slab, चज्जे का depth देना है, और यहाँ पे 2625, यहाँ पे inner side लेना है, inner side के इस type से लेंगे आप लोग, dimension यह आप लोग यहाँ पे चेक करेंगे, 2625, यहाँ पे inner dimension ले लेना है, इस type से आप लोगों को bottom, यहाँ पे देखेंगे यह जो bottom है, यह bottom भी आप लोगों को चेक करना है, 65 mm bottom, 225, यहाँ पे यह जो dimension है, यह आप लोग देखेंगे, यह non-structural wall है, यह नीचे से आएगी, तो 161, 165, तो यह dimension आप लोगों को क्या होगा, यह 65 mm, 265, यह bottom, यह इस type से आप लोगों को beam की पूरी periphery की quantities calculate करना है, manually calculate करना है, इसके पूरे fund है, हम लोग estimation वाले course में, detail में study करेंगे, तो इस type से आप लोगों को beam की sides की shutterings calculate करना है, यह total quantity beam की होगी, यह आपको 159.361 होगा, यहाप लोग समरी में भी देख सकते हैं, अब हम लोगों को slab की quantities निकालना है, and staircase की quantity निकालना है, slab के लिए आप लोगों को simple सा, मैं आप लोगों को previous वीडियो में भी बताया हुआ है, इस type से आप लोगों को polyline लेना है, यह polyline से आपको क्या करना है, इधर paste कर देना है, and इसका area चेक कर लेना है, area कितना होगा, यह यहाँ पर आपको depth चेक कर लेना है, depth आप लोगों के कितनी है, 180 mm slab की depth है, and यहाँ पर other भी आप लोगों को calculate करना है, तो आपको यह area है, आप लोगों को directly slab में area चेक कर लेना है, यहाँ पर आप लोग देखेंगे, यह जो है 20.96 area ले लेना है, same thing, flat slab, आप लोग different flat slabs लेंगे, hall अगर लेंगे 4.975, 2.64 जो भी deductions है, deductions करेंगे, तो complete आप लोगों के slab की shuttering calculate हो जाएगी, यहाँ पर, and आप लोगों को same way staircase की भी quantities calculate करना है, riser, tread, floor, mid-landing, and total quantities calculate करना है 67.8, and यह आपको summarize करना है, तो आप लोग देखेंगे, total quantity, पूरे particular floor की कितनी होगी, एक floor की quantity कितनी होगी है, 2539.36 square meter, तो इस टाइप से आप लोगों को calculate करना है, complete detail में, so guys, यह complete course में आप लोगों को idea हो गया होगा, किस टाइप से आप लोगों की shuttering की quantities calculate करेंगे, आप लोगों को practical concept समझना है, concrete के face को समझना है, किस टाइप से क consider करना है, यह पूरे calculations करना है, so thank you so much guys for watching this video.